दोस्तों, काला पानी की सज़ा बीते ज़माने की एक ऐसी सज़ा थी जिसके नाम से कैदी कांपने लगते थे। दरअसल यह एक जेल थी जिसे cellular jail के नाम से जाना जाता था। आज भी लोग इसे इसी नाम से जानते हैं। यह जेल अंडमान निकोबार द्वीप की राजधानी पोर्ट ब्लेयर में बनी हुई है। इसे अठारह सौ सत्तावन में अंग्रेज़ों द्वारा भारतीय स्वतंत्रता संग्राम सेनानियों को कैद रखने के लिए बनाया गया था, जो कि भारत की भूमि से हज़ारों किलोमीटर दूर स्थित था। काला पानी संस्कृत शब्द काल से बना माना जाता है, जिसका अर्थ होता है समय या मृत्यु, यानी काला पानी शब्द का अर्थ मृत्यु के स्थान से, जहां से कोई वापस नहीं आता। यह जेल गहरे समुद्र से घिरी हुई है, जिसके चारों ओर कई किलोमीटर तक सिर्फ और सिर्फ समुद्र का पानी ही दिखता है। इसे पार कर पाना किसी के लिए भी आसान नहीं था। इस जेल की सबसे बड़ी खूबी ये थी कि इसकी चार दीवारी यानी बाउंड्री एकदम छोटी बनाई गई थी, जिसे कोई भी आसानी से पार कर सकता था। पर इसके बावजूद जेल से बाहर निकलकर भाग जाना लगभग नामुमकिन था, क्योंकि ऐसी कोशिश करने पर कैदी समुद्र के पानी में ही डूबकर मर जाते थे। दोस्तों, ये जेल काला पानी के नाम से तो फेमस थी ही, मगर इसे cellular jail के नाम से भी जाना जाता है। दरअसल यह हर कैदी के लिए एक अलग सेल होती थी और हर कैदी को अलग-अलग ही रखा जाता था, ताकि वे एक दूसरे से बात ना कर सकें। ऐसे में कैदी यानी फ्रीडम फाइटर्स बिल्कुल अकेले पड़ जाते थे और वो अकेलापन उनके लिए सबसे भयानक होता था। कहते हैं कि इस जेल में ना जाने कितने ही भारतीयों को फांसी की सज़ा दी गई थी। इसी वजह से इस जेल को भारतीय इतिहास का एक काला अध्याय कहा जाता है। मगर अफसोस की बात है कि आज हम उन सभी शहीदों का अपमान कर रहे हैं धर्म व जाति के नाम पर। चलो उठो देशवासियों, उन शहीदों का कर्ज चुकाएं और अपने देश को प्रगति की ओर ले चलें।